जमीन राजस्थान की, लेकिन नियम केंद्र सरकार के। इसी उलझन के चलते उद्योगपति और निवेशक NCZ में निवेश करने से हिचक रहे हैं। उद्योगपति और निवेशक चाहते हैं कि राजस्थान के हिस्से वाली जमीन पर जब उद्योग लगाएं तो राजस्थान के नियम ही लागू हों। क्या है पूरा मामला, देखिए इस खास रिपोर्ट में।
NCZ यानी natural conservation zone को लेकर उठे सवाल, क्या NCZ बनेगा राजस्थान के विकास में अवरोध या फिर केंद्र राज्य के नियमों में उलझ जाएंगे उद्योगपति? मंत्री ने लिखा केंद्र को पत्र, नहीं मिल पाया कोई जवाब। क्या NCZ से मुक्त हो पाएगा राजस्थान का बड़ा भूभाग? केंद्र सरकार ने हाल ही में राजस्थान के एक बड़े भूभाग को NCZ में शामिल किया है, लेकिन अब NCZ को लेकर सवाल उठने लगे हैं, क्योंकि NCZ में अगर कोई निवेशक निवेश करके अपना उद्योग स्थापित करना चाहता है तो उसे केंद्र और राज्य सरकार के नियमों का पालना करना पड़ता है। ऐसे में राजस्थान के उद्योग विभाग ने निवेशकों के लिए NCZ से अपना बहुत बड़ा हिस्सा राज्य के अधिकार क्षेत्र में वापस देने की मांग की है और इसके लिए केंद्र सरकार को पत्र लिखा है। राजस्थान सरकार चाहती है कि दिल्ली से सौ किलोमीटर तक ही NCZ सीमित रहे, उसके आगे के इलाके में उद्योगों की स्थापना, संचालन, नियमन आदि में केवल प्रदेश सरकार के नियम लागू हों। natural conservation zone में राजस्थान के बड़े भूभाग की बात करें तो भरतपुर, दौसा, सीकर, झुंझुनू, अलवर जिलों का भूभाग आता है। ये सभी जिले राजस्थान के सबसे महंगी कीमत वाली जमीन के क्षेत्र हैं। इसी वजह से वी I P इलाके में तब्दील हुए ये क्षेत्र ये क्षेत्र दिल्ली और औद्योगिक रूप से समृद्ध हरियाणा से सटे हैं। इसी इलाके से Delhi Mumbai front corridor highway गुजर रहा है। इसी क्षेत्र से महज सौ से एक सौ पचास किलोमीटर की दूरी पर दिल्ली है। जयपुर और आगरा के हवाई अड्डों की कनेक्टिविटी भी पास है। इस क्षेत्र का दिल्ली, मुंबई, जयपुर, अहमदाबाद, आगरा, लखनऊ, पटना, कोलकाता, सूरत, इंदौर, जोधपुर, उदयपुर तक सीधे राष्ट्रीय राजमार्गों का जुड़ाव भी है।
हमारा मेरा प्रयास भी यही है कि पिछले उन्होंने आपत्तियां मांगी थी कि किसको NCZ से कितने लोगों को आपत्तियां हैं, तो लगभग डेढ़ सौ के लगभग आपत्तियां वहां पर पहुंची थी और ये मीटिंग भी होने वाली थी, किस कारण से कैंसिल कर दी भारत सरकार के मंत्री महोदय ने और क्यों नहीं करी। तो अभी हमारा निवेदन रहेगा भारत सरकार को, हम और पत्र लिखेंगे समय समय पर और मैं खुद भी दूरभाष पे बात करूंगी वहाँ के मंत्री महोदय से, भारत सरकार से कि भाई हमारे ये जल्दी से करें।
ऐसे में राजस्थान में निवेश करने वाले उद्योगपति और निवेशकों के लिए ये इलाका पहली पसंद है, लेकिन जब केंद्र और राज्यों के अलग अलग नियमों की पालना की बात आती है तो वे पीछे हट जाते हैं। अब केंद्र और राज्य के नियमों के बीच फंसे इस क्षेत्र के निर्धारण को लेकर केंद्र ने आपत्तियां मांगी हैं, जिसके बाद से एक सौ पचास से ज्यादा आपत्तियां दर्ज करवाई जा चुकी हैं।
इस क्षेत्र का हल निकालने के लिए बैठक का समय भी तय किया गया, लेकिन बिना किसी कारण के बैठक नहीं हो पाई और फिर से ये मामला लंबे समय के लिए खिंच गया।
केंद्र और राज्य सरकार के नियमों की उलझन के चलते NCZ में निवेश करने को लेकर उद्योगपति और निवेशक घबराए हुए हैं, क्योंकि उनके डर है कि अगर NCZ के अंदर निवेश करते हैं तो केंद्र और राज्य सरकार के नियम मानना पड़ेंगे। इसी परेशानी को देखते हुए उद्योग मंत्री shakuntala rawat ने केंद्र सरकार को पत्र लिखा, लेकिन पत्र को लेकर अब तक कोई जवाब नहीं आ पाया। ऐसे के अंदर उद्योगपति परेशान है और वो चाहते हैं कि NCZ से निजात मिल सके और राजस्थान का जो बड़ा भूभाग है वो NCZ से वापस राजस्थान को मिल सके। कैमरा पर्सन सुरेंद्र के साथ Ziauddin Khan, first India news, Jaipur.